अगर आप कुछ हेल्दी बनाना चाहते हो तो आप ये मिक्स दाल डोसा की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएँ और इसमें दही, सोडा, इनो कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ दाल का इस्तेमाल करके डोसा बनाएँगे। सबके घर में दाल आसानी से मिल जाएगी, बहुत ही सिंपल रेसिपी है और डोसे के साथ मैंने बहुत ही हेल्दी चटनी भी बनाई है। हेलो फ्रेंड्स, Netra's Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। मिक्स दाल डोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पांच प्रकार के दाल ली है। आप इसमें किसी भी दाल का इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप अरहर की दाल, एक चौथाई कप मूंग दाल, एक चौथाई कप उड़द की दाल, एक चौथाई कप चने की दाल और एक चौथाई कप मसूर की दाल ली है। अब दाल को पानी में भिगो देंगे। यहाँ पर सारे दाल को एक बर्तन में डाल देंगे। अब एक चौथाई कप इसमें हम चावल डाल देंगे। अगर आप चावल का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तभी भी ये डोसा बहुत ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर मैंने चावल डाल दिए। अब दाल में पानी डाल देंगे। दाल को ना तीन से चार घंटे तक पानी में भिगो के रखना है। आप चाहो तो पूरी रात भी दाल को भिगो के रख सकते हो। अब दाल को ढक के तीन से चार घंटे तक ऐसे ही छोड़ देंगे। अब यहाँ पर चार घंटे हो चुके हैं, दाल हमारी अच्छे से फूल गई। ये देखिए, दाल को भीगने में ज़्यादा समय नहीं लगता, तो यहाँ पर दाल अच्छे से फूल गई है। अब हम क्या करेंगे, इसे पानी से वॉश कर लेंगे। तो मैंने इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो ली है। अब हम इसे पीस लेंगे। तो पीसने के लिए हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे। इसी के साथ हम डाल देंगे छः से सात छिली हुई लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, तीन से चार हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन सारे चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। अगर इस दाल के आप पकौड़े बनाओगे तो इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर सारे दाल को मैंने अच्छे से पीस लिया है, तो इसमें सोडा, इनो कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। बस इसका डोसा ऐसे ही बनाना है। इस बैटर को हम एक बर्तन में डाल देंगे। आप इस बैटर को फ्रिज में रख के दो से तीन दिन तक आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये बैटर हमारा रेडी है। अब हम पहले चटनी बनाएंगे, उसके बाद हम डोसा बनाएंगे। डोसे के साथ हम अमरूद की एक मज़ेदार चटनी बनाएंगे। उसके लिए आप कच्चा या फिर पका हुआ कौन सा भी अमरूद ले सकते हो। इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अमरूद की चटनी की जगह आप कौन से भी चटनी का इस्तेमाल कर सकते हो, पर आप ये अमरूद की चटनी एक बार डोसे के साथ ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत ही अच्छी लगेगी और ये बहुत ही टेस्टी लगती है चटनी। अब ये सारे अमरूद के टुकड़े हम एक मिक्सी जार में डाल देंगे। इसी के साथ हम तीन से चार हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़े से अदरक के टुकड़े डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच काला नमक डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इन सबको अच्छे से पीस लेंगे। आप यहाँ पर थोड़ा सा गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पर नहीं डाला है क्योंकि अमरूद मीठा है तो इसलिए मैंने इसमें नहीं डाला। तो ये हमारे अमरूद की खट्टी मीठी चटनी बनके तैयार है। अब बनाते हैं डोसा।
मिक्स दाल का डोसा बनाने के लिए गरम तवे के ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और कपड़े से ऐसे पोंछ लेंगे। ऐसे करने से डोसा हमारा बहुत ही अच्छा बनेगा। तेल या फिर घी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो डोसा हमारा राउंड नहीं बनेगा। अब इस बैटर को तवे पे सेंटर में रख देंगे और इसे एक साइड से स्प्रेड करेंगे। डोसे का बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अब डोसे के ऊपर तेल डाल देंगे। आप यहाँ पर घी या फिर बटर का इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम रख देंगे और एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे डोसे को। ये देखिए डोसा अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है, ऊपर का बेस भी अच्छे से सेट हो चुका है। आप चाहो तो डोसे को दूसरे साइड से भी पका सकते हो। वैसे तो डोसे को एक साइड से ही पकाया जाता है। तो इसी तरह सारे डोसा बना लेंगे। तो ये हमारा मिक्स दाल का डोसा बनके तैयार है और ये बनाना बहुत ही आसान है, वो भी बिना सोडा बिना इनो के। ये डोसा बहुत ही कुरकुरा बनता है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। और अब चलते हैं हम इसे सर्व करने के लिए। सबसे पहले रख देंगे मज़ेदार अमरूद की खट्टी मीठी चटनी। इसे आप खाकरा, चिप्स, डोसा या फिर पराठे के साथ खा सकते हो और इसे आप फ्रिज में एक हफ्ते तक रख सकते हो। अब ये मिक्स दाल का डोसा रख देंगे। ये डोसा बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी है और एकदम परफेक्ट बना है। अगर आपको डोसा बनाना नहीं आता तो आप सेम बैटर से चीला भी बना सकते हैं। और डोसा बनाते वक्त एक बात का ध्यान रखना है कि दाल के मिक्सचर में थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तो आप भी मिक्स दाल का डोसा और खट्टी मीठी अमरूद की चटनी एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत ही पसंद आएगी।